Welcome दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल CRIC FANTASY LEAGUE में। दोस्तों रात के तीन बज के उनचास मिनट हो रहे हैं और सिर्फ और सिर्फ आपके लिए लगे हैं। थोड़ा सा प्रेडिक्शन ध्यान से सुनना हो सकता है दोस्तों आज जीएल आप विन कर जाओ, क्योंकि जीएल के कॉम्बिनेशन क्या होंगे सब कुछ बताएंगे आपको, बस आप बने रहें। बात करेंगे दोस्तों Royal cricket Padova vs Venezia dream11 team prediction का। मैच डेढ़ बजे से एक बजे से होगा दोस्तों। Royal cricket Padova team and player stats की बात करें दोस्तों, स्टैट्स की बात करें उससे पहले आपको बता दें कि पडोवा की टीम दोस्तों अपने प्लेइंग इलेवन में बहुत सारे चेंजेस कर रही है। थोड़ा सा मुझे ये टीम डेस्परेट दिख रही है अभी के लिए। और वहीं पे आपको अभी से बता दें वेलेंजिया इस मैच में फेवरेट होने वाली है। क्यों होगी आप आगे स्टैट्स देखेंगे। बात करें दोस्तों यहाँ से पडोवा की, तो पडोवा जो है चार चौथे पोजीशन पे है, तीन गेम खेले हैं, एक विन किए हैं, दो लॉस किए हैं, एक गेम भी ड्रॉ नहीं है दोस्तों। वहीं पे इनका रन रेट देखिए आप माइनस में है दो पॉइंट के साथ। फर्स्ट बैट अभी तक किए नहीं है। सेकंड बैट में आप देख सकते हो अट्ठासी बनाए, नाइन्टी वन किए, वन ट्वेंटी थ्री किए, वन जीरो फाइव किए। मतलब अगर इनका एवरेज स्कोर निकाला जाए तो हंड्रेड के आसपास आएगा। तो अब बात करते हैं इनके प्लेयर स्टैट्स की। मनोज रोड्रिगो आपको विकेट कीपिंग प्लस ओपन करते हुए दिख जाएंगे दोस्तों। समीरा फर्नांडो स्टार्टिंग के दो मैच खेले नहीं, फिर उसके बाद ओपन किए दोस्तों और बैटिंग में कुछ खास अभी तक किए नहीं। बॉलिंग में चार ओवर में तीन विकेट लिए हैं दो मैच में, तो एक अच्छे पिक ये भी बन जाते हैं। समीरा कुला कुरु कुला सूर्या की बात करें तो ओपन करते हुए दिखे थे दोस्तों स्टार्टिंग के मैचेस में, अभी ये दो मैच खेले नहीं हैं। वहीं पे चार ओवर किए थे, दो विकेट लिए थे, प्लस बैटिंग से भी ठीक ठाक किए थे। इनको पता नहीं क्यों बाहर कर दिया गया है दोस्तों। वहीं पे वीरांथा वीरा सिंघे की बात करें, ये भी आपको ओपन करते हुए दिख जाएंगे दोस्तों, दिख सकते हैं, हो सकता है ओपन इन्हीं से करा लिया जाए। अभी तक आप देख सकते हो स्टार्टिंग का पहला मैच नहीं खेले दोस्तों, चार ओवर किए हैं, तीन विकेट लिए हैं, प्लस बैटिंग आप इनकी देखिए काफ़ी अच्छी की है। तो अभी के लिए इस टीम से एज ए वाइस कप्तान मैं इनको रिकमेंड करता हूँ। स्मॉल लीग में आप चाहो तो इनके साथ जा सकते हो एज ए वाइस कप्तान। अगर ये बंदा फर्स्ट बैट करता है तो बहुत अच्छी पिक बन जाएगा दोस्तों एज ए वाइस कप्तान की। तो आप चाहो तो वाइस कप्तान ट्राई कर सकते हो स्मॉल लीग में। निशान आचार सिंघे की बात करें, इनको भी ओपन कराया गया दोस्तों स्टार्टिंग के एक मैच में, उसके बाद खेले नहीं। दिलशान फर्नांडो की बात करें तो चौथे पाँचवें पे बैटिंग करेंगे दोस्तों, थर्ड पे भी कर सकते हैं। अभी तक बैटिंग से कुछ खास किए नहीं है दोस्तों। आप यहाँ से देख सकते हो इनका सिलेक्शन परसेंटेज बहुत हाई है। अगर ये दो दोनों प्लेयर प्लेयर आपको खेलते हुए दिखे दोस्तों तो आप इन दोनों को ट्राई कर सकते हो इन प्लेस ऑफ दिलशान फर्नांडो। अब यहाँ से बात करते हैं निसाका कुमारा सिंघे की, कप्तान है टीम के।
आप देख सकते हो दो दो चार, दो छः, दो आठ ओवर किए हैं चार मैच में दोस्तों, लगभग दो ओवर हर मैच किए हैं। प्लस अभी तक इनको एक विकेट ही मिला है और बैटिंग से दोस्तों सिर्फ एक बार अट्ठाईस बनाए हैं, एक बार चार रन किए हैं। तो आप चाहो तो इनको अपनी टीम में एज ए प्लेयर रख सकते हो। हाँ, जीएल में आप इनको एज ए कप्तान, वाइस कप्तान भी ट्राई कर सकते हो। यहाँ पे कुलू कोबिला की बात करें दोस्तों, अभी तक एक मैच खेले हैं, कुछ खास इनका स्टैट्स दिखा नहीं दोस्तों। लहरू तोमांगे की बात करें, अगर खेलते हैं तो आप इनको जीएल में ट्राई कर सकते हो। चमारा सुडू देवागे की बात करें, एक ओवर किए हैं, दो विकेट लिए हैं। चमारा वारना कुलासूरिया की बात करें दोस्तों, तो अभी तक दो मैच खेले हैं, जिसमें से एक मैच में बॉलिंग किए हैं, दो ओवर एक विकेट लिए हैं। अगर खेलते हैं तो आप इनको जीएल में लेके टीम बना सकते हो। निसाल धनंजया की बात करें, ये थर्ड पे भी बैटिंग किए हैं दोस्तों, दो रन किए हैं, तो अभी हम इनको स्मॉल लीग में रिकमेंड नहीं कर सकते। इमाल विजया वार्डोना की बात करें दोस्तों तो छः रन बनाए हैं। टी संपत की बात करें दोस्तों तो अभी तक तीन ओवर किए हैं दो मैच में, वहीं पे एक विकेट इनको मिला है। राजित कुमारा दो ओवर किए हैं, एक विकेट लिए हैं। अब बात करते हैं दोस्तों Venezia team and player stats की। जैसे स्टार्टिंग में आपको बता दिया दोस्तों कि इन दोनों टीमों के बीच अभी के लिए बिना डाउट के वेलेंजिया अपनी फेवरेट होगी, तो मैं सात चार के कॉम्बिनेशन से जा सकता हूँ या छः पाँच का कॉम्बिनेशन भी आप बना सकते हो। मैं अभी सात चार के कॉम्बिनेशन से जाऊंगा दोस्तों, आप चाहें तो छः पाँच के कॉम्बिनेशन से भी अपनी टीम बना के खेल सकते हो। इनका टेबल में बात करें पहले पोजीशन पे है दोस्तों, तीन गेम खेले हैं, थ्री विन किए हैं, जीरो लॉसेस है, जीरो ड्रॉ है। वहीं पे रन रेट इनका देखिए five point one four six का है, छः पॉइंट है दोस्तों। फर्स्ट बैट किए हैं दोस्तों एक सौ इकसठ किए, वहीं पे आप ध्यान से सुनना, सेकंड बैट किए छः ओवर में मैच चेस कर लिए पचासी रन बना के, पाँच ओवर में सेवेंटी नाइन करके मैच को चेस कर लिए, सात ओवर में पंचानवे रन के करके मैच को चेज कर लिए। सबसे बड़ी बात, दस ओवर पूरा खेल गए, तीन विकेट गिरा, छः ओवर खेले जीरो विकेट, पाँच ओवर खेले दो विकेट, सात ओवर खेले तीन विकेट, मतलब इनका विकेट भी नहीं गिर रहा है दोस्तों। और अगर इनका एवरेज निकाला जाए तो वन ट्वेंटी वन थर्टी के आसपास आएगा। वहीं पे पडोवा की बात करें तो हंड्रेड आ रहा है दोस्तों, वहीं पे इनका वन ट्वेंटी वन थर्टी रख लेते हैं, अगर वन ट्वेंटी फाइव रख लेते हैं तो पच्चीस दूना पचास रन का डिफरेंस है। पचास रन का डिफरेंस टी टेन में बहुत बड़ा होता है दोस्तों, और पॉइंट्स टेबल पे भी ये टॉप पे है, तभी के लिए हम वेलेंजिया बिना डाउट के एज अ फेवरेट जाएंगे। एच अहमद की बात करें दोस्तों, स्टार्टिंग के तीन मैच में फ्लॉप रहे, लेकिन लास्ट गेम में काफ़ी अच्छी इनिंग खेले हैं, तभी के लिए मस्ट पिक बन जाते हैं स्मॉल लीग में। नजमुल हक की बात करें, टीम के कप्तान है दोस्तों, बहुत शानदार बंदा खेल रहा है, आप देख सकते हो एक हंड्रेड भी कर चुके हैं। वहाँ पे दोस्तों एक ओवर किए थे, हो सकता है आज भी अगर ये बंदा अच्छा रन करता है दोस्तों तो हो सकता है इसको बॉलिंग भी मिल जाए, तो बिना डाउट के ऐसा कप्तान स्मॉल लीग के यही होंगे। वहीं पे एस अहमद की बात करें तो अभी तक सोलह रन किए हैं, महमूदुल इस्लाम की बात करें दोस्तों, एक रन चार रन आप देख सकते हो, दो ओवर की ये जीरो विकेट है, तो आप इनको जीएल में ट्राई कर सकते हो। दोस्तों इस टीम की सबसे बड़ी खास बात है कि अभी तक इनका मिडिल ऑर्डर टेस्ट ही नहीं हुआ है। यहाँ पे देखिए तीन विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, तो इनका जो रन बना है दोस्तों यही टॉप ऑर्डर बनाए हैं। यहाँ से दोस्तों अभी आप नीचे देखेंगे मुन्ना अहमद की बात करें, लास्ट गेम खेले एक ओवर किए कोई विकेट नहीं, करमुल हक को कोई विकेट नहीं। सागर कागोडेर की बात करें दोस्तों तो अभी तक बंदा दो दो ओवर किया लगभग। अभी इनका सिलेक्शन परसेंटेज सेवेंटी प्लस है दोस्तों। आप चाहो तो इन पे रिस्क लेके यहाँ पे दोस्तों छः पाँच के कॉम्बिनेशन से जा सकते हो। अगर निशांका यहाँ से डी फर्नांडो को ट्राई कर सकते हो, या यहाँ से दोस्तों जो बेस्ट ऑप्शन मुझे लग रहा है बॉलिंग सेक्शन में आप इनको भी ट्राई कर सकते हो। इन दोनों में किसी के साथ जा सकते हो। ये थोड़ा सा रिस्क होगा लेकिन हो सकता है काम कर जाए दोस्तों। ये सारी चीज़ें ध्यान में रखना। बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे, यहाँ से जो बेस्ट पिक मुझे लग रहा है आर्मिया मियाँ अलमीरा चौथे पे बैटिंग भी एक बार किए हैं। बैटिंग में कुछ खास इनका दिखा नहीं दोस्तों, आप देख सकते हो, लेकिन बॉलिंग में छः विकेट, यहाँ से देखिए छः विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, मतलब इनको जब दो ओवर मिला है दोस्तों तो दो विकेट प्लस लिए हैं, दो ओवर मिला है तो यहाँ पे एक ओवर में दो विकेट ले लिया दोस्तों, यहाँ पे दो ओवर में तीन विकेट, दो ओवर में छः विकेट। बहुत शानदार इनका परफॉर्मेंस, बहुत शानदार खेल रहे हैं दोस्तों। तभी के लिए एज ए वाइस कप्तान बहुत अच्छे ऑप्शन ये बन जाते हैं। लेकिन अगर आपको थोड़ा सा रिस्क लेना है मेहदी निटोल को एज ए वाइस कप्तान आप स्मॉल लीग में ट्राई करके जा सकते हो। या यहाँ से दोस्तों जैसे मैंने आपको अभी बताया था कि यहाँ से आप, यहाँ से दोस्तों आप सॉरी यहाँ से आप इनको ट्राई कर सकते हो दोस्तों, वीरा सिंघो को ट्राई कर सकते हो। ओपन करेंगे प्लस दो ओवर कराएंगे, हो सकता है काफ़ी अच्छा पिक ये भी बन जाए। तो इस प्लेयर को ध्यान में रखा। वीरा सिंघे, वीरा सिंघे थोड़े से रिक्सी होंगे दोस्तों, लेकिन मुझे ये प्लेयर बहुत अच्छा लग रहा है। मैं एक टीम में इसको एज ए कप्तान वाइस कप्तान ट्राई करने वाला हूँ मिनी जीएल या स्मॉल लीग में, तो आप चाहो तो इसके साथ जा सकते हो। यहाँ पे बात करें दोस्तों, यहाँ पे मेहंदी निटोल एक अच्छे पिक है, आप इनको जीएल में एक टीम में एज ए कप्तान जरूर यूज करना। हो सकता है ये स्टार्टिंग के पहले मैच में ही चार विकेट ले लिए थे दोस्तों, उसके बाद एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, हो सकता है आज तीन या चार विकेट फिर से निकाल दें तो एक अच्छे पिक बन जाएंगे। मेहदी निटोल को आप मियाँ अलमिया के साथ एज ए कप्तान वाइस कप्तान दोनों को रोटेट करके ऐसे करके दोस्तों आप अपनी जीएल टीम बना सकते हैं। महमूदुल इस्लाम ये एक शानदार पिक हो सकता है दोस्तों आपकी स्मॉल लीग टीम के लिए। तो अभी यहाँ से दोस्तों आप देख सकते हो एक दो तीन चार, चार यहाँ से हो गए दोस्तों। अभी मैं इनको मिस कर रहा हूँ दोस्तों स्मॉल लीग में, आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। चार दोस्तों ध्यान से सुनना, बहुत सारी चीज़ें हैं, थोड़ा सा रिस्क बहुत ज़्यादा हो सकता है आप क्लीन स्वीप कर जाओ, तो ये चीज़ें याद रखना। चार वहाँ से पाँच, एक छः, छः प्लेयर हो गए। अगर आपको कागोडोर के खिलाना है तो यहाँ से कागोडोर भी एक अच्छे ऑप्शन है, सात चार के कॉम्बिनेशन से जा सकते हो। यहाँ से जो मस्ट पिक है दोस्तों, यहाँ से बात करेंगे तो अभी के लिए जो मुझे मस्ट पिक लग रहा है, इनसे बढ़िया ऑप्शन अभी तक सामने कोई है नहीं दोस्तों। यहाँ पे बात करेंगे, अगर ये बंदा खेलता है ध्यान रखना इसका, वीरा सिंह मस्ट पिक है दोस्तों, अभी ये खेलेंगे नहीं तो एक दो यहाँ से डी फर्नांडो के साथ आप जाना चाहो जा सकते हो दोस्तों, लेकिन अभी तक कुछ खास किए नहीं है। दो दो ओवर लगभग इनको मिल चुका है, फिर भी इनके स्टैट्स अब भी उतने बेटर नहीं है। यहाँ से कुमारा सिंह के कप्तान है दोस्तों, कभी भी कुछ भी कर सकता है, साथ में एक विकेट लिया, अट्ठाईस रन भी बनाया है, तो आप चाहो तो इन पर रिस्क ले सकते हो। तीन हो गए दोस्तों, तीन यहाँ से। अब दोस्तों चौथा प्लेयर कौन सा होगा ये आपको डिसाइड करना है, इन दोनों में से आप किसके साथ जाना चाहते हो। चार ये हो गए, सात यहाँ से दोस्तों, ऐसे करके आप अपनी टीम बना सकते हो। दोस्तों मैं हमेशा कहता हूँ कॉपी पेस्ट करने से आप विन कर सकते हो, एक्यूरेसी आपकी तभी आएगी जब आप अपने से टीम बनाएंगे। अब बात कर लेते हैं आज की ड्रीम टीम की। तो दोस्तों ये मेरी पहली टीम है जिसके साथ मैं स्मॉल लीग में खेल सकता हूँ। आप चाहें तो जैसे मैंने बताया वाइस कप्तान इनको कर सकते हैं, थोड़ा सा रिस्क होगा लेकिन ये प्लेयर भी बहुत अच्छा है दोस्तों। हो सकता है आज आपका क्लीन स्वीप हो जाए, तो इसको भी ध्यान में रखना है। जो वाइस कप्तान अगर नहीं बनाते हो स्मॉल लीग में तो एज वाइस कप्तान मिनी जीएल में ट्राई कर सकते हो, एक अच्छे पिक बन सकते हैं। यहाँ से दोस्तों एम निटोल की बात करें, इनको एक टीम में एज ए कप्तान जरूर यूज करना, मुझे ऐसा लगता है ये मैच जीएल के लिए बहुत अच्छा हो सकता है। एम अमीन अभी बेस्ट पिक है दोस्तों, एज ए वाइस कप्तान सेफ भी है। अब यहाँ से बात करते हैं दोस्तों, जैसे मैंने प्रिडिक्शन में बताया है आप उस टाइप से भी अपनी टीमें बना सकते हो। प्रेडिक्शन में आपको सेफ ऑप्शन बता दिए हैं, तो वहाँ जाके देखिए जो सारी चीज़ें वहाँ बोली गई है दोस्तों, आप उसको अप्लाई कर सकते हो। हो सकता है आज आपका दिन हो। मैं दो टीमें इस गेम में बनाया हूँ दोस्तों, ये मेरी पहली टीम है जिसके साथ मैं स्मॉल लीग में जा सकता हूँ। अब दूसरी टीम आपको दिखा दें, ये मेरी सेकंड टीम है दोस्तों। यहाँ पे मैं थोड़ा सा रिस्क लूँगा, एम निटोल वाइस कप्तान अभी के लिए है, हो सकता है मैं एम हक को वाइस कप्तान करके स्मॉल लीग में चला जाऊँ, small league sorry mini GL में चला जाऊँ दोस्तों, हो सकता है ऐसा, या इनको कप्तान करके इनको वाइस कप्तान करके स्मॉल लीग में चला जाऊँ। आप देख सकते हो यहाँ दो ऑलराउंडर हैं, किसके, पडोवा के। तो ऐसे करके मैं टीम खेल सकता हूँ दोस्तों, दो दो चार दो छः अभी के लिए। यहाँ पे पडोवा फेवरेट है, तो हो सकता है अगर पडोवा विन करती है दोस्तों, टी टेन है कुछ भी हो सकता है, पडोवा विन करेगी तो ये टीम काफ़ी अच्छा कर सकती है। आप चाहो तो इस टीम से भी खेल सकते हो, लेकिन दोस्तों जैसा प्रेडिक्शन में बताया है जाके एक बार सुन लो, देख लो। सात प्लेयर जो बताए हैं वेलेंजिया के और पडोवा के जो बताए हैं चार प्लेयर, ट्राई कर लो एक बार, हो सकता है आज आपका दिन हो। फिर से एक बार आपको स्मॉल लीग की टीम दिखा दें, इसमें वाइस कप्तान आप अपने हिसाब से रख लेना दोस्तों। मैं वाइस कप्तान के ऑप्शन आपको बता दिया हूँ।
प्रिडिक्शन में कि आपको कैसे क्या करना है। तो जाके एक बार प्रिडिक्शन पूरा सुनिए ध्यान से। दोस्तों तीन या चार मिनट की बात होती है, सुन लो एक बार। पैसा इन्वेस्ट करना है तो सुनने में आपका हो सकता है कुछ भला ही हो जाए। बस दोस्तों अब वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं जल्द ही अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care, love you and thank you दोस्तों। रात में वीडियो बनाया दोस्तों, चार बज रहा है, अभी तक लेटे नहीं है, मतलब सोए नहीं है। तो दोस्तों अगर आपका एक लाइक आ जाएगा तो बहुत ज़्यादा खुशी होगी, सुबह उठेंगे लाइक रहेगा, बहुत मज़ा आएगा दोस्तों। तो दोस्तों love you and thank you दोस्तों। बस अपने मम्मी पापा से हमेशा प्यार करते रहें। बेस्ट ऑफ लक दोस्तों इस मैच के लिए। मैं बार बार बोल रहा हूँ दोस्तों, जाके एक बार प्रेडिक्शन सुनिए, वहाँ सात चार का कॉम्बिनेशन जो बताया हूँ वो ज़्यादा बेटर मुझे लग रहा है इस टीम से। तो वहाँ जो बताई बताई गई है चीज़ें वो स्टैट्स के बेस पे है, लॉजिक के बेस पे है दोस्तों, तो उसको थोड़ा सा ट्राई करो। यहाँ पे मैं थोड़ा सा रिस्क लिया हूँ, क्या रिस्क है जाके प्रिडिक्शन सुनो, वहाँ समझ में आएगा। लव you दोस्तों, take care, bye bye and best of luck.